क्या फाइनल हुई बजरंगी भाईजान टू के आने की खबरें? क्या कहा डाइरेक्टेर ने फिल्म की काहा? क्या हानी को ले कर फिल्म बाहु बली के किस बड़े दिगज के साथ काम करेंगे सल्मान खान? हेलो एब्रिवान स्वागत है आपका बॉली ग्राइज स्टूडियोज में मैं बात करने वाली हूँ आज सल्मान खान की कैसी फिल्म के बारे में जिस से करोरों का मुनाफ़ा हुआ था इंडस्ट्री का इतना ही नहीं फिल्म के बाद भी अब इनेता को कहीं और जादा फेम हासिल हुआ था दोस्तों मैं बात कर रही हूँ फिल्म बजरंगी भाईजान की इस फिल्म को रिलीज हुए छे साल हो चुके हैं और इन छे साल में आज भी दरशक इस मूवी को देखना पसंद करते हैं तो उनी फैंस और व्यूर्स के लिए है एक गुड नीज जी हाँ खुश खबरी ये है कि फाइनली सल्मान खान की ओर से कन्फरमेशन दे दी गई है जल्धी बजरंगी भाईजान का सीक्विल यानी बजरंगी भाईजान 2 बड़े पर रिलीज होने वाला है 2016 में रिलीज हुई इस मूवी ने सपलता के सारे डिकॉर्द सोर दिये थे इस फिल्म ने करीब 300 करोर से भी जादा की कमाई की थी फिल्म की सक्सेस से आक्टर सल्मान खान के स्टार्डम में भी बढ़ोत्री देखने को मिले थी साती हरशाली मलोत्रा जनोंने मुन्नी का किरदार निभाया था उन्हें भी आक्टरी में एक खास जिगह मिल गई इसी के साथ मैं आपको बता दू कि बजरंगी भाईजान 2 की कहानी काफी हद तक इसके पहले पार्ट से मिलती जुलती हुई नहीं होगी जी हाँ बजरंगी भाईजान अपने आप में एक न्यू स्टोरी और न्यू कंटेंट को बड़े परदे पर दर्शाएगी ऐसा कहा जा रहा है कि हमें शायद एक बार फिर से सल्मान खान और मुन्नी का मिलन देखने को मिले और साथ ही मैं आपको बता दू कि इसके सीकुल में हरशाली मनोत्रा अब बड़े किरदार के रूप में दिखेंगे बाहुबली के निर्देशक SS राज मॉली और फिल्म के कानी कलाकार केवी विजिंद्र प्रशाद ने फिल्म की और इशारा किया है केवी विजिंद्र प्रशाद ने बताया कि वो सूपरस्टार सल्मान खान की फिल्म बजरंगी भाईजान के दूसरे पार के लिए एक दमदार कहानी की तयारी कर रहे है उन्होंने आक्टर सल्मान खान से भी इस बारे में बात चीत की है और खुशी की बात ये है कि सल्मान को उनका आईडिया और कॉंसेप्ट काफी पसंदी आया है जिसके बाद उन्होंने फिल्म के लिए रजाबंदी दे दी है करेंटली मेकर्स फिल्म की स्टोरी और स्क्रिप्टिंग पर काम कर रहे है डारेक्टर ने फिल्म को लेकर कहा कि वो बजरंगी भायजान 2 की तयारी में बिजी है उन्होंने बताया कि मैंने कुछ समय पहले ही सल्मान खान से अपने विचार शेर किये थे उन्हें ये आइडिया काफी पसंद भी आया है साथ ही डारेक्टर ने ये भी कहा कि अगर चीजें सही रही तो जल्दी फिल्म की शूटिंग की शुरुआत हो जाएगी और अगले साल सक फिल्म को किया जा सकता है रिलीव दोस्तों आप सभी कितने एक्साइटेड हैं बद्रंगी भाईजान टू के लिए हमें कमेंट में बताना ना भूले फिलाल इस वीडियो में आज के लिए बस इतना इप मुझे आनिया पढ़ना वत को दीजिए अगर ये वीडियो पसंदाई हो तो इसे लाइक और चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले